हालो व्रीवन विल्कम टो प्रींस एक चानल आज लोगयां पर बात करेंगे आपके बहुत ही इंपोर्टेंट नमवर्ट सिस्टम के बारे में बहुत सारी सीडिया आपको दी जाती है यह से इस तैप सी हम कोशन नमबर वन देख भी रहे हैं यह पार वन है इसके आगे बहु के सीरीज दी जाती है स्क्वेर रूट के फॉम में सो यहां पर आपका पूरा कंसेप्ट इस टाइप को अगरा जाते हैं तो आप बहुत एजी लिए वन तूसरी सेकेंड में मिल्स को स्वाल करेंगे गाई यह 100 परसेंट गारंटी है सो आएए देख लेते हैं किस टाइप से हम कोशन को सॉल करेंगे बट इसके लिए आपको वीडियो को एंट तक देखना है क्योंकि यहीं आपके सारे कंसेप्ट किलियर हो जाएंगे मैंने इनके आपके शॉर्ट वीडियो भी आपको प्रवाइट की हुई हैं सो जिन फाल यहां पर चीज आपके रीपीट होती आपके टाय सकमीश है कर शॉरुण यहां पर इस डौर की सारे है इस कोरिकında जाएंगे निस्ट को सो टॉस्योज द्रीकसर है कैसे उसकार मैं यहां पर जो भी वेल्यु कॉंगी मैंने आपसे क्या बोला जो भी value होगी क्या value है यहाँ पर? 7 है क्या value है आपकी यहाँ पर? 7 है तो अगर इस टाइप से equation दे दी जाए जो आपकी multiple में है means कोई plus minus का sign नहीं है product में है multiply में square root 7, square root 7, square root 7 square root 7 हम चलती जाले हैं 5 times तो धियान रखना जो desert होगी वो ही उसका answer होगा, right? जो desert होगी वो ही उसका answer होगा it means 7 is the answer of this question कितनी चल्दी आपने कितने second में calculate कर लेंगे 1 second भी नहीं लगाएंगे, question देखते ही आप answer दे देंगे same अब आप इसका answer बहुत second में दे सकते हैं means 1 second में आप इसका answer बता सकते हैं square root 5, square root 5, multiply infinite तक चलते जारी है so इसका answer क्या हो जाएगा, आपका 5 हो जाएगा, so this is the answer and this is very easy question इस type से हम सभी question solve करेंगे now next question solve कर लेते हैं now फिर टाइप 2 type 2 हम यहाँ पर देखेंगे type 2 में आपको इस type के कुछ questions दिये होंगे, जहां पर आपको square root 6, square root 6, square root 6, square root 6, square root 6 बस यहीं पर आपकी equation end हो जाती है means यह equation आपकी infinite तक नहीं जाती, इससे पहले type 1 में हमने क्या सिखा था, कि यह जो deserts हैं वो infinite तक जाती है so जो desert आपकी multiply में है and infinite तक जाती है but यह deserts आपके infinite तक नहीं जाती, so इसका answer directly 6 नहीं होगा, so इसके answer की trick समझ लीजिए, first of all आप as it is यहां पर 6 लिखेंगे, ठीके, जो value है वो आप as it is लिखेंगे, अब यहां पर देखते है, square root का मतलब क्या होता है, अगर आपको value नहीं दिये, means इस root में 3, 4, cube root इस type से नहीं बताया हुआ है, तो normally आप जानते हो यहां पर क्या होता है, हमारा 2 होता है, सब में क्या होगा, 2 होगा अब कितने 2 है, 1, 2, 3, 4, 5, ठीके, तो यहां पर लिख लीजिए, 5 times 2 हमने यहां पर लिख लिख लिया पावर के डिनोमिनेटर में लिख देंगे क्या लिख देंगे, पावर के डिनोमिनेटर में निमिनेटर में क्या हैगा इस में से एक वैल्यू माइनस करेंगे तो 31 लिख देंगे, तो आंसर आजाएगा, 6 ratio 31 upon 32, this is the answer यह आपको कोई rectification नहीं है easily आप इस आंसर को लिख सकते है तो आपको trick समझ आ गई अगर trick समझ आ गई तो second question solve कर लेते हैं square root 5, square root 5, square root 5, square root 5 सबसे पहले 5 लिखेंगे यहां पर देखते हैं कितने 2 है 4 times 2 है that means जब हम इनकी multiply करेंगे 2 to the 4, 4 to the 8, 8 to the 16 so 5 के जो power है उसके denominator में 16 and numerator में minus 1 करके 15 लिख देंगे that means 5 ratio 15 upon 16 is the answer of this question clear है समझ आ गई आपको अच्छे से कि किस तरीके से हम question को solve करते हैं आप जल्दी से मुझे comment quotes में आप comment करके बताएंगे अगर आपको square root 3, square root 3, square root 3 दे दिया जाएं, so इसका answer क्या होगा, सभी students कमेंट बोक्स में इसका answer प्रवाइड करेंगे सभी answer लेखेंगे, right now next type solve कर लेते हैं now friends, type 3 आप लोग को क्या दिया हुआ है square root 30, plus square root 30, plus square root 30, plus up to infinite यहाँ पर हम देख रहे हैं, square root 30, minus square root 30, minus square root 30, minus up to infinite right, so आपको यहाँ पर product नहीं दिया है, यहाँ पर plus minus के sign दिये है and यह digits आपकी infinite night तक यही term चलती जा दिये so पहले तो मैं आपको एक short trick बताऊंगे then आपको इसका formula भी बता दिये जाएगा कि कैसे आपका यह answer आया है guys, हमें क्या करना है, कभी भी इस type से आपके series दे दी जाए so 30 के ऐसे product कीजिए, 30 के ऐसे factor कीजिए, जिनका difference क्या है, 1i ध्यान से सुनना, 30 के ऐसे factor means जो भी आपके digit 3 हो, उसकी ऐसे factor जिसका difference 1i, right, क्या 30 के factor हो सकते हैं, yes 10th रिजा 30 होता है, but 10th रिजा 30, तो 10 में से 3 माइनस करेंगे, तो 7 आजाएगा, लेकिन मैंने आप से क्या बोला, ऐसे factor जिनका difference 1i, अब next लेखते हैं, 5 जिजा क्या होता है, 30 होता है, it means हम यहाँ पर जब इसके factor करेंगे, तो 5 और 6 आएगे, and इसका difference 1 आ रहा है, तो यह हमारी right है, यानि कि यह condition हमारी fulfill हो गई, कि हमने 30 के ऐसे factor कर लिए, जिनका difference 1 आया है, right, अब हम क्या करना है, अगर यहाँ पर plus का sign हो, यहाँ पर क्या हो, सभी में, एक में नहीं, सभी में, अगर आपका plus का sign हो, तो आप क्या करेंगे, बड़ी value ले लेंगे, and वो ही आपका answer होगा, इस question का, समझ आया, अगर आपका plus का sign है, सभी जंगल, तो बड़ी value लेंगे, वो ही इसका answer होगा, but अगर यहाँ पर same, जैसे question आप देख रहे है, same question है, but sign different है, sign क्या है, minus का है, so same 5, 30 के factor 5, 6 ही होगे, difference भी 1 होगा, but अगर sign minus का आता है, तो छोटी value लेंगे, that means, answer will be 5, so यहाँ से हम देख रहे हैं, question same है, सिर्फ sign different है, plus sign होता है, तो बड़ी value लेते हैं, negative sign होता है, तो छोटी value लेते हैं, यही छोटा सा difference है, इन दोनों question को solve करने का, and अगर किसी को formula भी जानना है, तो इसका formula होता है, 4a plus 1, plus minus 1 upon 2, a क्या है, यह जो value होगी आपकी, यहाँ पर a की value put कर देंगे, अगर आपका यहाँ पर plus होगा, तो plus ले लेंगे, and minus होगा, तो यहाँ पर minus ले लेंगे, means clearly समझ लीजे, यह formula इसका है, and इसका formula है, 4a plus 1, and bracket के बाहर minus 1 upon 2, यह जो 4a plus 1 है, यही तक है आपका, right, square root 4a plus 1, plus 1 upon 2, and यहाँ पर square root 4a plus 1, minus 1 upon 2, इस formula में a की value 30 but क्योंकि हमें तो competition exam में participate करना है, easily बहुत second हो में answer देना है, so this is the trick of right, the answer tick कर दीजेगा, फटा-फट से question को देखते ही, now same हम इन question को देखेंगे, 870 कितना होता है, 56, difference भी 1, ऐसे factor के जिनका difference 1 आए, plus का sign है, तो value क्या होगी, बड़ी value, answer 8 आ जाएगा, now 670 क्या होता है, 42 होता है, difference 1 है हमने देख लिया, negative को sign है, so answer क्या होगा, छोटे वाली value, that is 6, clear है, समझ आ रहे न, अच्छे लग रहे हैं, तो guys, video like कर दीजेगा, comment कर दीजेगा, यह समझ आ गया, and इसी type से, now next type 4 हम लोग यहां पर देख लेते हैं, now friends, type 4 आपको दी हुई है, square root 13 plus, square root 13 plus, square root 13 plus, up to infinite, and same, square root 13 minus, square root 13 minus, square root 13 minus, up to infinite, ठीके, so यहां पर हम देख रहे हैं, कि 13 का factor नहीं हो सकता, 11 का factor नहीं हो सकता आपका, so इसे कैसे solve करेंगे, guys, इस question को solve करने के लिए, हमने जो अभी formula read out किया था, वो formula हम लोग यहां पर apply कर देंगे, formula क्या read out किया था, 4A plus 1, plus minus 1 upon 2, plus minus 1 का, जब यहां पर plus हो, यहां पर plus, minus हो, यहां पर minus, that means क्योंकि यहां पर plus है, तो हम यहां पर क्या लिखेंगे, plus लिखेंगे, so हम यहां पर 4 into, A की value क्या है, 13 है, plus 1, and square root के बाहर, plus 1 upon 2, now, 13 for the 52, plus 1 कितना हो जाएगा, square root 53, plus 1 upon 2, so this is the answer of this question, right, अगर कोई ऐसे डिजिट जिसके factor नहीं हो सकते, कि उनका difference 1 आए, ऐसा factor नहीं हो सकते, तो उसको हम directly इस formula से solve करेंगे, जैसे मैंने आपको इससे पहले वाले form, उसमें भी type में भी बताया था, कि यह formula होता है, बट उसे हम directly लिख भी जखते हैं, तो अगर आपसे 1 mark से question पोचा जाए, टीक वाले में, तो उसे आप directly वहां पर लिख देंगे, now, same, यहां पर इसका answer क्या हो जाएगा, minus 1 upon 2, that means, दोनों में difference क्या है, सिर्फ यह plus और minus का है, तो धिहान रखना, इसका जो formula होता है, square root 4 is, plus 1, plus minus 1 upon 2, अगर question में plus है, तो हम plus लेखेंगे, question में minus है, तो minus लेखेंगे, यही एक चोटी से trick है, इस question को solve करने की, easily आप अपना question का answer लेख सकते हैं, समझ आ गया, तो वीडियो लाइक कर दीजेगा, अगर आपना अभी तक नहीं किया है, now next part सीखेंगे, क्या होता है formula, square root 4 is, plus 1, plus 1 upon 2, क्योंकि बीच में यहाँ पर plus है, तो इसलिए हम plus लिखेंगे, now, एक ही जगा पर क्या लिखेंगे, 11 लिखेंगे, plus 1, plus 1 upon 2, 11, 4 जर कितना होता है आपका, 44 होता है, and plus 1 क्या हो जाएगा, square root 45 plus 1 upon 2, right, now, यहाँ पर क्या हो जाएगा, directly लिखेंगे, आप तो, root 45 minus 1 upon 2, clear, so, this is the answer of this question, बहुत इसलिए आपने इसका answer find out कर लिया, इसी तरीके से आपका यह type 4 complete हो जाता है, guys, I hope आपको यह अच्छ समझ आ गया होगा, now, next type 5 भी देख रेते हैं, now, friends, type 5 में आपको दिया हुआ है, इस type के series, जहाँ पर square root 4 plus square root 4 minus square root 4 plus square root 4 minus square root 4, so, यहाँ पर क्या हो रहे है, value थो same है, square root भी है, infinite तक जा भी राए, लेकरन जो sign है, एक बार plus है, एक बार minus है, फिर plus है, फिर minus है, plus है, minus है, plus है, plus है, minus है, थिर वेल्यू रिपीट हो रही है, next question, अब हम देखते हैं, यहाँ पर square root 4 minus square root 4, that means, यहाँ पर थोड़ा सा different question में difference देखे क्या है यहाँ पर पहले plus है फिर minus फिर plus फिर minus यहाँ पर पहले minus फिर plus फिर minus फिर plus इस type से question आपको दिया हुआ है तो इस type के question को कैसे solve करेंगे guys एक छोटा सा formula आपको याद रखना है इस type के question को solve करने के लिए square root 4a-3 plus minus 1 upon 2 यह एक छोटा सा formula है जो आपको याद रखना है यहाँ पर इस plus minus का मतलब क्या है अगर question में पहले plus दिया होगा तो plus लिजेगा पहले minus दिया होगा तो यहाँ पर minus 1 लिजेगा राइट तो यहाँ पर question में क्योंकि पहले क्या दिया हुआ है plus दिया हुआ है तो कैसे solve करेंगे square root 4a-3 right so a की value कितनी है 4 है minus 3 and क्योंकि पहले plus है तो हम plus लेंगे plus 1 upon 2 4 for the 16 16 में से 3 minus करेंगे तो गया जाएगा 13 आ जाएगा that means square root 13 plus 1 upon 2 right now जब हम इस question को solve करेंगे so हमारा formula क्या होगा 4a-3 and यहाँ पर minus 1 upon 2 होगा क्योंकि पहले minus 1 है so एक छोट असा different plus minus का यहाँ पर क्यों है अगर पहले plus है तो plus 1 लेंगे पहले minus है तो minus 1 लेंगे so जब हम यहाँ पर solve करेंगे 4 into 4 minus 3 minus 1 upon 2 4 fours are 16 and minus 3 कितना हो जाएगा 13 that means minus 13 sorry square root 13 minus 1 upon 2 so this is the answer आप देख सकते हैं इस सिर्फ प्लस और माइनस का difference है इस सी टाइप से हम इस question को भी solve करेंगे so जल्दी से बताएगे square root 4 है and पहले plus है तो आपका यहाँ पर तो minus 3 ही रहेगा plus 1 upon 2 that means square root 4 into 6 minus 3 1 upon 2 6 fours are कितना होता है 24 होता है 24 में से 3 minus कर देंगे तो क्या जाएगा 21 हो जाएगा that means square root 21 plus 1 upon 2 and अगर आपको इसका directly answer बताना होगा तो guys क्या जाएगा square root 21 minus 1 upon 2 क्योंकि हमने अभी देखा कि answer सेम आता है सिर्फ साइन का difference होता है तो यहाँ पर क्योंकि पहले plus है तो हम plus लिया यहाँ पर पहले minus है तो हमने minus ले लिया and बाकी तो आपके digit सेम है तो answer बिल्कुल सेम आएगा so guys इस तरीके से 5 types आप पे देख लिए है किस तरीके से हमने solve की है सभी questions हम इसी तरीके से solve करेंगी अगर आप चाहते है इसे टाइप से आपको और भी other tips tricks प्रवाइड किये जाए तो आप comment box में ज़रूर करके बताईएगा यहाँ आपके लिए all interesting videos लाई जाएगी जो कि आपके लिए helpful होगी and जल्दी से अपने सभी friends को share कर दीजे बहुत जल्दी हम लोगे एक बहुत interesting सा concept भी लेके आएगे जो कि आपके लिए helpful होगा अदल concept अगर आप चाहते हैं तो comment box में ज़रूर बताईएगा okay so मिलते हैं next video में bye bye take care